नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल Mamtas way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली जरूर लिखिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि किसी भी समस्या से आप बहुत अधिक परेशान हैं, बहुत सारे पूजा पाठ करके आप निराश हो चुके हैं, कहीं से कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, जैसे लग रहा है कि हर रास्ते हमारे जीवन में बंद हो चुके हैं। और आप लोगों के इसी प्रकार के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि दिमाग दिल सब कार्य करना दीदी बंद कर दिया है, ये उपाय करके हम थक चुके हैं, ये पूजा पाठ करके हम थक चुके हैं, कहीं से कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, प्लीज कोई उपाय बताइए। तो देखिए, अगर आप संतान के लिए दुखी हैं, बहुत सारे लोग देखिए धरती पे दुख की कमी नहीं है, आप कर्ज से बहुत अधिक परेशान हैं, या आप बच्चे जो है बड़े बच्चे बड़े हो गए हैं बात नहीं सुन रहे हैं, या पति पत्नी में लड़ाई झगड़ा है, या नौकरी से संबंधित कोई भी समस्या हो, जैसे बहुत पढ़ लिख के भी कुछ ना कुछ कारण से हमारी जो है नौकरी हमारी नहीं लग रही है, कुछ ना कुछ मतलब बाधाएं सामने आके खड़ी हो जाती हैं, तो हम क्या करें। तब लगता है कि हम किससे पूछें, हम क्या करें। मैं आप लोग की भावनाओं को समझ सकती हूँ, आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और कहती हैं कि पूजा पाठ को लेकर बहुत सारे सपने आते हैं, हम घबरा जाते हैं। तो देखिए, जिनको सपने आते हैं उनके लिए पहले बता दूं कि आप अपने बिस्तर के नीचे एक पीपल की टहनी तोड़ कर रख लीजिएगा। जिनको जैसा भी सपना आता है, बुरा भला जो भी, पीपल की एक टहनी तोड़कर आप रख लीजिएगा, जिससे कि आपको सपने आने बंद हो जाएंगे। ऐसे वैसे नेगेटिव जो सपने आते हैं वो बंद हो जाएंगे, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए, मैं आपके साथ मंगलवार के तीन महा उपाय आपके साथ शेयर करूंगी, तो आप लोग ध्यान से एक एक उपाय को सुनिएगा। देखिए, ऐसे ये उपाय इसमें मैं जब यूट्यूब पे पहली बार वीडियो डाली थी, नया नया मैं जब आई थी, तभी मैं ये उपाय बता चुकी थी और बता चुकी हूँ, लेकिन वो नया थी तो उस समय कोई जानता नहीं था और वो बहुत सारे लोगों के पास वो वीडियो नहीं पहुंचा था। लेकिन अभी मैं वो तीनों उपाय आपके साथ शेयर करूंगी, तो आप लोग ध्यान से एक एक उपाय को सुनिएगा और उस प्रकार से जरूर कीजिएगा। भगवान चाहेंगे तो आपको बहुत दिन नहीं लगेगा, जस्ट परिवर्तन दिखने ही वाला है। केवल पांच मंगलवार आपको करने हैं। तो चलिए, इसी के ऊपर आज का हमारा वीडियो है और जान लेते हैं वो कौन से महा उपाय हैं। तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि देखिए, बहुत सारे पूजा पाठ, नियम, धर्म, उपाय हम करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं निराशा ही हाथ लगती है। कारण क्या है? तो देखिए, आपको बता दूं कि कलयुग का प्रभाव सभी को मालूम ही है कि एक दूसरे के देखने में एक नहीं है, सभी मतलब परेशान है। पहले जो था ना, बहुत सुख समृद्धि वाला दिन चलता था, एक आदमी कमाता था, एक घर का गार्जियन कमाता था, कितने सारे बच्चे रहते थे, फिर भी बड़ा सुख से बहुत बड़ा परिवार रहता था, ज्वाइंट फैमिली, फिर भी बहुत शांति से सुकून से लोग जी लेते थे। अभी जो है घर में जितने सदस्य हैं ना, सभी कमाते हैं, फिर भी घर में सुकून नहीं है, शांति नहीं है, सुख समृद्धि नहीं है। क्या मतलब इसका क्या कारण है? तो देखिए, इस कलयुग में कुछ हम नहीं कर सकते, केवल पूजा पाठ ही करके ना दिल को, दिल दिमाग को शांत कर सकते हैं। आप लोग कहते हैं कि दीदी बहुत हलचल चलता है दिमाग में, बहुत परेशान रहते हैं, तो देखिए एक पूजा पाठ ही कलयुग में करके और भजन कीर्तन भगवान का करके सुन के आत्मा को शांत कर सकते हैं, दिल को शांत कर सकते हैं। तो इसी में, इसी कलयुग में हमें किसका नाम लेना है? हनुमान जी का। हनुमान जी आपको मालूम ही है कि राम जी के नाम से प्रसन्न रहते हैं। तो अब सुबह शाम जब समय मिलता है ना, कुछ गाएं, कुछ गाना वगैरह गाने से भी टेंशन फ्री आदमी रहता है, ठीक है। और जितने मन में आप लोगों के हलचल चलते हैं ना, किसी भी चीज़ के लिए, जैसे संतान के लिए, कर्ज के लिए आप लोग घबराए रहते हैं और नौकरी नहीं हो रहा है, ये कार्य नहीं हो रहा है, वैसे नहीं हो रहा है, मकान नहीं बन रहा है, बहुत सारे लोगों के जीवन में समस्याएं हैं। तो इस कलयुग में एक ही निवारण है, हनुमान जी की पूजा अर्चना। तो चलिए उपाय जान लेते हैं। सबसे पहला हमारा उपाय क्या है कि आपको एक नियम बना लेना है कि आपको पांच मंगलवार का व्रत करना है, ठीक है। ऐसे आप चाहे तो आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन आप पांच कम से कम आपको व्रत रखनी है। और मंगलवार का व्रत का क्या नियम विधि है, इसमें एक समय भोजन करते हैं, मीठा भोजन। ऐसे मैं वीडियो डाल चुकी हूँ, आप चैनल पे सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा, पूरी विधि मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। तो आप कम से कम मंगलवार का व्रत कीजिए। हनुमान जी का किया हुआ कहीं नहीं जाता, उसका फल आपको बहुत जल्द से जल्द दिखाई देगा। अगर किसी भी समस्या से आप जूझ रहे हैं, एक बार करके देखिए, ठीक है। अगली चीज क्या है कि आपको प्रत्येक मंगलवार को, मतलब पांच मंगलवार का ये नियम है, आपको ध्यान क्या रखनी है कि किसी भी हनुमान जी के मंदिर में, अगर कहीं भी आपको आपके घर के आसपास अगर हनुमान जी का मंदिर है तो मंदिर में जाकर आपको सुंदरकांड का पाठ करनी है। मैं तो हर वीडियो में बताती हूँ कि घर में करना है और प्रतिदिन करने के लिए मैं बोलती हूँ, बड़ा ही सुकून मिलता है। एक दिन भी आप लोग बाकी ना जाने दें कि मतलब आज हम नहीं करेंगे, किसी कारणवश छूट गया तो छूट गया, दो पेज भी पढ़िए लेकिन पढ़िए। हमेशा मैं समझाती हूँ, पांच मंगलवार किसी भी मंदिर में जाकर सुंदरकांड का पाठ करनी है, ठीक है। एक अपने लिए बैठने के लिए आसन वगैरह ले लीजिएगा और लाल वस्त्र धारण करके जाइएगा।
साथ में एक दीपक आपको लेकर जा, जानी है, ठीक है। दीपक जरूर जला लीजिएगा। वो घर में आप पूजा अगर पाठ करते हैं तो भी, मान लीजिए मंदिर नहीं है तब आप कैसे करेंगे, तो आप घर में भी पाठ कर सकते हैं और आप जो है मंदिर में भी कर सकते हैं। तो कम से कम देखिए पूरा पाठ करने के लिए तो मैं नहीं बोलूंगी क्योंकि बहुत अधिक समय लग जाएगा और फिर बाहर में इतना देर मंदिर में बैठना, तो आप देख लीजिएगा। लेकिन कम से कम आप पांच अध्याय या कम से कम आप सात अध्याय करके ही आपको आनी चाहिए सुंदरकांड का पाठ। सात पेज या पांच पेज आप पढ़ के आइएगा और ये पांच मंगलवार आपको करनी है, बीच में गैप नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, कंटिन्यू करनी है। तो घर का अगर मुखिया कोई है, अगर वो करते हैं जो घर में सबसे बड़े सदस्य हैं तो और भी बेहतर है, ठीक है। और घर में भी करते हैं तो भी दीपक जला लीजिएगा, मंदिर में करते हैं तो जलाना ही है। तो ये हो गया हमारा दूसरा नियम। तीसरा नियम क्या है कि आपको तुलसी माता अभी आपको कहीं भी मिल जाएगी, बारिश का दिन है, हर जगह तुलसी जी का पौधा अपने आप से उग जाता है, निकल जाता है, तो मिल जाता है। तो आप एक सौ आठ तुलसी पत्र, देखिए बिना कठिन परीक्षा दिए हमें कहीं सफलता नहीं मिलती, बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है। तो ये तो भगवान के लिए करना है। तो आप चाहते हैं कि कोई भी चीज मतलब एकदम हवा में कर लें और फिर भगवान हमें फल दे दे, तो ऐसा होता है? कभी नहीं होगा। उसके लिए बड़ा मेहनत करना पड़ता है। मेरी बातों को थोड़ा गौर करके सुनिएगा। इतना आपको लगता होगा कि मतलब ऐसे ही बोल रही हूँ, लेकिन किसी भी कार्य के पीछे ना बहुत अधिक खून पसीना बहाना पड़ता है, बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है और भगवान हमारा परीक्षा लेते हैं। तो हम जो है मेहनत करेंगे तो जरूर उसका परिणाम हमारे सामने एक दिन आएगा। तो आपको क्या करना है, कम से कम पांच मंगलवार आप तुलसी पत्र तोड़कर एक सौ आठ पत्ते, सादा नहीं, मतलब उसके ऊपर आपको राम जरूर लिखना है, चंदन से लिखे या रोली से लिखे, लिख कर ही, क्योंकि राम के नाम से हमारे हनुमान जी बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं, सीता राम के नाम से। तो सीता तो नहीं लिख सकते, राम कम से कम लिख कर आप तुलसी पत्र के ऊपर आप हनुमान जी को माला पहनाइए। और जिस लड़के का अगर कार्य सिद्ध नहीं हो रहा है, जो माताएं हैं जो पिता हैं उनके लिए बता दे रही हूँ, तो उस बच्चे से, उस लड़के से भी आप लोग माला पहनवाइए मंगलवार के दिन। देखिए आपके कार्य अगर नहीं हुए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मैं एकदम मतलब आपको निश्चित रूप से आपके कार्य सफल होंगे, गारंटी देती हूँ। आप करके देखिए, आपको पांच भी नहीं करना पड़ेगा, आप दो चार ही कीजिए। आप देखिए अगर मनोकामना आपकी नहीं पूर्ण होती, ऐसा हो ही होगा ही नहीं, ठीक है। तो ऐसे आपको करनी है। और आप लोग कहते हैं कि दीदी सुई से नहीं पिरोते हैं, बहुत सारे लोग के अलग अलग कमेंट्स आते हैं, आप लोग देख लीजिएगा सुई से आपको बनानी है या किस विधि से बनानी है, माला तैयार आपको कर लेनी है। तुलसी पत्र का एक सौ आठ इस आ, मतलब कार्य को करके देखिए, आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। तो सुंदरकांड हो गया, तुलसी पत्र का हो गया और मंगलवार का व्रत रखनी है।
अगली चीज क्या है कि और सुबह में ही ये पाठ आपको करनी है। जिस किस भी मंदिर में आप लोग जाते हैं उस मंदिर में आपको सुबह ही ये कार्य करनी है, शाम को नहीं करनी है। देखिए शाम का लाभ नहीं मिलेगा और शाम में बाहर में बहुत भीड़ भी हो जाती है। सुबह ही शांति समय में आपको जानी है और भगवान का नाम मंदिर में बैठकर लेनी है। अगली चीज क्या है कि साथ में कुछ प्रसाद आप चाहें तो ले जा सकते हैं और नहीं तो आप लड्डू भी खरीद कर भगवान को मंगलवार के दिन भोग लगा सकते हैं, लेकिन खुद मत खाइएगा अगर व्रत रखे हैं तो, क्योंकि शुद्धता का कोई प्रमाण नहीं है। घर में अगर लड्डू वगैरह बनाए हैं तो खा सकते हैं। और आपको क्या ध्यान रखनी है कि आप चने और गुड़ का भी प्रसाद भगवान को भोग में लगा सकते हैं, भिगोया हुआ चना, ठीक है। बातों को पहले अच्छे से समझिएगा, समझकर और विश्वास, आदमी का विश्वास बहुत बड़ा चीज है। पहले आप भगवान पर विश्वास तो करके देखिए, यही सबसे बड़ा चीज है। विश्वास नहीं करेंगे तो फिर आप कैसे आपका कार्य सिद्ध होगा। एक बार विश्वास करके ये तीन कार्य आप करके देखिए पांच मंगलवार को, अगर आपकी मनोकामना नहीं पूर्ण होगी ऐसा हो ही नहीं सकता, एकदम होकर रहेगी। तो यही सब कार्य आपको करने हैं और कुछ अपने हाथों से चाहे तो भगवान के नाम पर मंदिर में दक्षिणा मतलब दान पेटी में डाल के आ सकते हैं, या आप किसी भी जरूरतमंद को कुछ मिठाई वगैरह खरीद कर दान के रूप में दे सकते हैं मंगलवार के दिन। तो यही सब कार्य आपको करने हैं। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।